दूसरे बढ़निया के ये सब क्या बोलेंगे, ये तो बोल ही नहीं सकते हैं। और ओहू में बेटी बहन की बात है, बेटी बहन के बात पर तो राष्ट्रीय जनता दल बोलती भी नहीं है। बिहार में इनका शासन तो अपराधी के द्वारा शासन चलवाते हैं, अपराधी ही शासन चलाता है, अपराधियों के गिरोह में इनकी पार्टी है इन लोगों के, तो ये लोग क्या करेंगे? ये लोग बोलेंगे नहीं ना बोलेंगे। यहाँ मुख्यमंत्री निवास से फिरौती वसूला जाता था और अपराधियों के नेटवर्किंग को टाइट किया जाता था, अपराधी ही वहाँ बैठ के सरकार चलाते थे। दुनिया के एकमात्र ऐसे धार्मिक किताब है कुरान जिसमें कोई संशोधन नहीं होता, और जिसने संशोधन करने का, कोई टीका करने का, कोई टिप्पणी करने का प्रयास किया, उस पर ये लोग हल्ला बोल देते।
नमस्कार, आप news4nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। एक तरफ बिहार में कई विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है, तो दूसरी तरफ नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav हों या फिर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, बंगाल में जो अभी स्थिति बनी हुई है उस पर चुप्पी साधे हुए एक तरह से कोई बयान नहीं दे रहे हैं और ना मीडिया के बातों का जवाब दे रहे हैं। कई ऐसे विषय हैं, इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए हैं भाजपा के वरिष्ठ नेता नवल किशोर यादव। क्या बात है, आखिरकार बंगाल की जो स्थिति है उस पर न tejashwi yadav बोल रहे हैं न lalu yadav बोल रहे हैं।
बोलेंगे का सब उसी के चट्टे बट्टे हैं, उसी तरह के काम करने वाले हैं, जो अपराधियों को गोलबंद करके रखने वाले हैं, अपराधियों के आधार पर ही सरकार चलाने वाले हैं, अपराधी से ही सरकार चलवाते थे, तो ये लोग बोलेंगे क्या? चलनिया दूसरे बढ़निया के ये सब क्या बोलेंगे, ये तो बोल ही नहीं सकते हैं। और ओहू में बेटी बहन की बात है, बेटी बहन के बात पर तो राष्ट्रीय जनता दल बोलती भी नहीं है, उनको कुछ लेना देना भी नहीं, कोई संवेदना भी नहीं है।
ऐसा नहीं हो कि मत, जो बांग्लादेश की अभी स्थिति है वही फिर से देखने को भारत में भी मिले।
नहीं, भारत में ऐसा नहीं हो सकता है। भारत दुनिया के अन्य प्रदेशों में एक अपना एक अजूबा इसके संविधान है और चेक एंड बैलेंस है। कोई यहाँ बहुत बड़ा नहीं है और कोई यहाँ बहुत छोटा नहीं है। हर संस्थाओं को एक दूसरे पर अंकुश लगाने का अधिकार है। ये फ्रीडम किसी को नहीं है कि कोई बांग्लादेश और पाकिस्तान के तरह कोई बात सोची जाए, यह सोचना भी हास्यास्पद है।
आप लोग पर भी आरोप है कि आप लोग भी जो है उस मामले को तूल दे रहे, बीजेपी के नेता ही ज़्यादा तूल दे रहे हैं बंगाल में।
ये तूल नहीं दे रहे हैं। क्या किसी बेटी के साथ इस तरह के जघन्य अपराध हो और इसको चुप लगा जाना चाहिए? क्या हॉस्पिटल में जहां लोग अपने जीवन रक्षक के लिए जाते हैं वहीं पर इस तरह की घटनाएं घटे और उस पर बात नहीं होनी चाहिए? उस, उन मामलों को उजागर नहीं करनी चाहिए? इसमें भारतीय जनता पार्टी का जिसको अपने बेटी और बहनों के प्रति संवेदना है, वो संवेदना व्यक्त करेंगे ही, आक्रोश व्यक्त करेंगे ही, सरकार से मांग करेंगे ही कि ऐसे जघन्य अपराधियों को और जो इसमें लिप्त है उस पर ऐसी सजा हो कि आने वाला कल भी एक लकीर के तरह लिखा जाए और बहन और बेटियां सुरक्षित हो सके।
आखिरकार बंगाल की स्थिति पर ये चाहे राजद के लोग हों या फिर महागठबंधन के लोग हों, क्यों नहीं बोल रहे हैं? क्या वो ये सोच रहे हैं कि ममता बनर्जी से हमारा रिश्ते खराब हो जाएंगे या फिर कुछ और है इसके पीछे की वजह?
नहीं, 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 ये लोग भी वैसने वाले हैं, ये लोग भी वैसने वाले हैं।
मैं तो कहना चाहते हैं कि बिहार में भी होगा तो ये लोग चुपचाप रह जाएंगे।
हाँ, बिहार में इनका शासन तो अपराधी के द्वारा शासन चलवाते हैं, अपराधी ही शासन चलाता है, अपराधियों के गिरोह में इनकी पार्टी है इन लोगों के। तो ये लोग क्या करेंगे? ये लोग बोलेंगे नहीं ना बोलेंगे। इनको महिलाओं को ये आरक्षण दिए थे, महिलाओं को प्रोटेक्ट किए थे, वो तो हमारी सरकार ने की है। तो महिलाओं की संवेदना तो भारतीय जनता पार्टी और बिहार में उसकी एलाई पार्टी जेडीयू समझती है। इन लोगों को बेटी और बहनों से मतलब नहीं है, अपनी अपनी बेटियों से मतलब है, राज्य के और देश के बेटियों से कोई मतलब नहीं है।
तेजस्वी यादव तो आप लोग पे आरोप लगा रहे हो, तो कह रहे हैं कि देखिए महाजंगल राज आ गया है बिहार में, बिहार में तो अपराध मुक्त ये लोग कहते हैं, लेकिन देखिए यहाँ पे अपराधियों को ही संरक्षण दिया जा रहा है। आम तो आम, अब खास भी लोग मतलब सुरक्षित नहीं है।
नहीं, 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 वो तो अपना दरबा में से बाहर कबूतर निकलता नहीं है, कबूतर दरबे में रह के कुछ काँव काँव करते हैं। जरा बाहर निकले तब पता चलेगा कि यहाँ कौन आतंकित है और कौन अपराधी क्या कर रहा है। और उनको तो एक बार अपने माताजी और पिताजी का जहाँ मुख्यमंत्री निवास से फिरौती वसूला जाता था और अपराधियों के नेटवर्किंग को टाइट किया जाता था, अपराधी ही वहाँ बैठ के सरकार चलाते थे, उस पर नज़र रख लेना चाहिए।
एक अपराधियों का एक जरिया यह भी बताया जाता था कि ज़मीन से जो भी माफिया हों या फिर राजस्व भूमि सुधार विभाग में भी कई ऐसे जो हैं चीज़ों को लेकर के चीज़ें पेंडिंग में रहती है, वो भी एक अपराध का जरिया माना जाता है। अब ऐसे में जो ज़मीन सर्वे हो होगा, क्या परिस्थिति बदलेगी, क्या स्थिति में सुधार होगा, अपराधियों पर लगाम लगेगा?
निश्चित निश्चित रूप से अपराधियों पर नहीं, हर लोगों पर लगाम लगेगा। जब सर्वे हो जाएंगे तो सबके आईना के तरह ज़मीन झलक जाएगा और किसी के ज़मीन को कोई नकली ढंग से कागज़ बना के बेच नहीं सकता है। यह अपराध को नियंत्रण करने के लिए सबसे बड़े हथियार है।
लेकिन विपक्ष का कहना है कि ये भी जो हो पारदर्श पारदर्शिता इसमें भी होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि
तो आओ आओ कैसन पारदर्शिता हो, घरे घरे ढोलक पीटले चलते हैं, बोलैले चलते हैं, हर जगह हर पंचायत में मीटिंग कर रहा है, तो आओ पारदर्शिता में का करे, टीवी लगवा दे, क्या करें? पारदर्शिता का मतलब क्या कि हम जब आप ही के दरवाजे पर आके हम सब कुछ समझा रहे हैं, आपसे पूछ रहे हैं, तो अब इससे ज़्यादा पारदर्शी क्या हो सकता है?
लेकिन कई नेताओं को भय है कि आ, उन पर भी यह आरोप है कि ज़मीन पर कब्जा किए हुए हैं या फिर ज़मीन अपने नाम कर ली है। क्या उन नेताओं को भी अब जो है इन सब चीज़ों से डर है?
कोई नेता हो या अभिनेता या परनेता, उससे मतलब नहीं है। सत्य तो सत्य है, जब सत्य निकल जाएगा तो उसी के करीब लोग खड़ा होंगे। इसमें कोई अलग से किसी को नेता और नेता मतलब RJD के कुछ लोगों के बारे में कह रहे हैं क्या?
हम क्यों कहिए, तो आप तो आप तय करेंगे ना।
नहीं, आप लोगों का कहने का आओ तो कोई है ना ऐसा
आप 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 लोग तो आप लोग ही खुद तय करेंगे।
नहीं। आप आपका का आप आपका कहना आपका कहना वो जो मौलवा वाला जमीनवा के बारे में क्या कह रही थी?
आप लोग से आप लोग से छुपा हुआ थोड़ी है कि कौन कौन है शामिल इसमें।
नहीं, वो सब कुछ नहीं होगा, सबका सर्वे में ठीक हो जाएगा।
एक अंतिम सवाल है कि वक्फ बोर्ड को लेकर के फिर से जो है राजनीति हो रही है। शकील अहमद ने जो है कांग्रेस के नेता हैं, उन्होंने जो बयान दिया है, क्या
अब क्या बयान दिया कि वक्फ बोर्ड में दुनिया में सब चीज़ में संशोधन होगा, ये कोनो कुरान है कि इसमें संशोधन नहीं होगा? दुनिया के एकमात्र ऐसे धार्मिक किताब हैं कुरान जिसमें कोई संशोधन नहीं होता, और जिसने संशोधन करने का, कोई टीका करने का, कोई टिप्पणी करने का प्रयास किया, उस पर ये लोग हल्ला बोल देते हैं। हमारे गीता और महाभारत में सैकड़ों टीकाएं लिखी बोल देते हैं। हमारे गीता और महाभारत में सैकड़ों टीकाएं लिखी गई, बाइबिल पर टीकाएं लिखी गई। तो ये भारत का कानून है, तो भारत के कानून में संशोधन होगा नहीं। ये सब
तो आखिरकार कांग्रेस के कांग्रेस में इतनी क्यों बेचैनी है?
अरे कांग्रेस में क्या, कांग्रेस कोई चीज़ है? कांग्रेस कोनो विचारधारा है? कांग्रेस के बेचैनी से क्या होगा? देश के बेचैनी से चलेगा कि कांग्रेस के बेचैनी से चलेगा? देश जनता के बेचैनी से चलता है, देश जनता की सहूलियत के लिए चलता है, किसी पार्टी के बेचैनी से कोई फर्क नहीं पड़ता है।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था भाजपा के वरिष्ठ नेता बिहार विधान परिषद के सदस्य नवल किशोर यादव का। आप इनके बातों पर क्या राय देना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में जा कर के ज़रूर कमेंट करिएगा। धन्यवाद।